Hello friends, welcome to my YouTube channel Raz SK's Kitchen. आज हम बनाएंगे दानेदार besan ke laddoo. फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हमने नॉर्मल बेसन लिया है। हमें मोटा बेसन या फिर लड्डू बनाने वाले बेसन की ज़रूरत नहीं है। हम वही बेसन का इस्तेमाल करेंगे जो हमारे किचन में होता है। मैंने लड्डू के लिए 1 कप बेसन लिया है। आप कोई भी मेजरिंग कप या कटोरी सेट कर लें और सारा मेजरमेंट उसी के हिसाब से करें। इसमें हम 2 चम्मच दूध और 1 चम्मच देसी घी डालेंगे और इसे बेसन के साथ मिला लेंगे। हमें हथेलियों से मसल कर इसे मिला लेना है। हम ठंडे दूध का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐसी छोटी-छोटी बातों का हमें ध्यान रखना होता है। और ये देखिए, मैंने मिक्स कर लिया है और इसकी मुट्ठी बन रही है। अब हम इसे छन्नी की हेल्प से छान लेंगे। और ये देखिए, बेसन हमारा खिला खिला दिख रहा है। हम जो बाकी का बेसन है उसे भी छान लेते हैं। और ऐसे हाथ की मदद से इसे हम दबाकर मसल लें और छान लें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें 1/4 कप देसी घी डालेंगे और इसे गर्म कर लेंगे। हमने जिस कप से बेसन लिया है उसी का 1/4 कप हम घी लेंगे और अब हम इसमें बेसन डाल देंगे और इसे चलाते हुए भून लेंगे। हमें गैस का फ्लेम लो मीडियम रखना है। और ये देखिए, आपको ये ड्राई नज़र आ रहा है। जैसे ही हमारा बेसन भुनने लगेगा ये घी छोड़ देगा। हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर ही भुनना है। अगर हम इसे तेज़ फ्लेम पर भुनेंगे तो ये जल जाएगा। बहुत से बार ऐसा होता है कि हम लड्डू बनाते हैं वो हमारे मुंह में चिपकने लगते हैं। ऐसा ना हो इसीलिए हम इसे लो मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। अब हम इसमें पानी के छींटे मारेंगे और ये देखिए जाली बन रही है। इसी तरह हम इसे पका लेंगे। ऐसा हम 2 बार करेंगे। इससे हमारा बेसन अच्छे से भुन जाएगा। और ये देखिए हमारा बेसन भुन गया है। हमें बेसन को भुनने के लिए 10 से 12 मिनट लगे हैं। इसे हम बड़ी थाली में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। और ये देखिए हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया है। इसे हम छू पा रहे हैं। इसमें हम आधा कप बूरा चीनी डालेंगे और इसे भी मिला लेंगे। अब हम थोड़ा सा मिक्सचर हाथों में लेंगे और उसके लड्डू बनाएंगे। हम ऐसे ही सारे लड्डू बना लेंगे। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।